हेलो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed Entrance exam के Commerce के कुछ इम्पोर्टेंट वन लाइनर या फिर हम बोल सकते हैं शॉर्ट क्वेश्चंस की थ्योरी टाइप होंगे ये सारे। इनको हम डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि ऐसे कौन-कौन से थ्योरीज आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हैं, जिससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज मैं थोड़ा धीरे बोलूँगी तो आप लोग अपने वॉल्यूम बढ़ा लीजिए, क्योंकि मेरे गले में प्रॉब्लम है तो मैं ज़्यादा तेज़ नहीं बोल पाऊँगी। So I am really sorry. और स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ, अ, आज अगर हमने आज के पीडीएफ में जितने भी यहाँ पे इम्पोर्टेंट, अम, थ्योरीज हैं वो हमने अगर सारे डिस्कस कर ली तो आज ही मैं आपको ये पीडीएफ दे दूंगी, तो आप टेलीग्राम ग्रुप से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, according to companies act 2013, In the absence of, uh, of a clause in the articles of association, the maximum interest chargeable on calls in arrears is 10% per annum. यानी कि आपने, अ, कंपनीज एक्ट टू थाउ-, 1956 और कंपनीज एक्ट 2013 दोनों पढ़े होंगे। एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं वो इस तरह से आते हैं कि स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पर हमें जो आंसर करना है वो किस एक्ट के अकॉर्डिंग करना है। देखिए, अगर वहाँ पर आपके क्वेश्चन में मेंशन नहीं किया होगी वो 1956 के अकॉर्डिंग दिया है या फिर 2013 के अकॉर्डिंग, तो फिर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आप वहाँ पर आंसर करिए। और अगर ऑप्शंस वहाँ पे तो 1956 के अकॉर्डिंग भी दे रखा है और 2013 के अकॉर्डिंग भी दे रखा है, तो आपको सिर्फ 2013 का ही वहाँ पे क्या करना है, टिक करना है, क्योंकि लेटेस्ट अभी 2013 का ही है और आपको उसी को टिक करना है। देखिए, अ, 2013 के अकॉर्डिंग जो कॉल्स इन एरियर्स है उस पर जो इंटरेस्ट चार्ज होगी वो 10% है। और आपको याद होगा 1956 के अकॉर्डिंग ये कितना था, 5% था। तो अगर 5% दे रखा है और मेंशन नहीं है कुछ भी कि किस एक्ट के अकॉर्डिंग पूछा है तो आप 5% लिखेंगे, और अगर साथ में 10% भी है तो आपको 10% ही वहाँ पे टिक करना होगा। बट आप ये याद रख के करके चलिए कि 1956 में 5% बताया गया था और 2013 में इसे 10% कर दिया गया है। होप यहाँ पर ये सारी चीज़ें क्लियर हैं आपको। सेम उसी तरह से एक और क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में बहुत पूछा गया है अब तक। According to Companies Act 2013, in the absence of a clause in the Articles of Association, the maximum interest payable on calls in advance is 10 or 12% per annum. देखिए, वो था calls in arrear. Calls in arrear पर जो इंटरेस्ट होगा मैक्सिमम वो, अ, 10% है, लेकिन एडवांस की बात की जाए तो एडवांस पे जो इंटरेस्ट आपको दी, दी जाएगी वो है बारह परसेंट। तो पहले क्या था 1956 के अकॉर्डिंग ये सॉरी सिक्स परसेंट था, ठीक है। तो आप इतना याद करके चलिए कि अगर आपको पे करना है तो आपको टेन परसेंट पे करना है और आपको मिलेगा twelve percent. Calls in advance, जब भी शेयर होल्डर ने एडवांस में पेमेंट किया होगा तो उसको उसका इंटरेस्ट मिलेगा बारह परसेंट के हिसाब से, और अगर उसने पेमेंट नहीं किया है तो वहाँ पर उसको जो नेक्स्ट जब भी वो कॉल पे करेगा तो वहाँ पर उसको टेन परसेंट इंटरेस्ट के साथ उसको पे करना होगा, ठीक है। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं पार्टनरशिप डीड के अकॉर्डिंग जो कि आपको पता होनी चाहिए। लास्ट टाइम पार्टनरशिप से 10 से 15 क्वेश्चंस आए थे, तो आपको पार्टनरशिप इस बार बहुत अच्छे से पढ़नी है। देखिए पार्टनरशिप डीड में क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि इंक्लूड होनी चाहिए ये आपको पता होना चाहिए। जैसे कि फर्म का नाम उसके अंदर मेंशन होना चाहिए और पार्टनर का नाम और उन पार्टनर के एड्रेस यानी कि उनके रेसिडेंस एड्रेस यहाँ पे होने चाहिए। नेचर ऑफ द बिजनेस यानी बिजनेस किस नेचर का है, ट्रेडिंग है, मैन्युफैक्चरिंग है, सर्विस का है, किस नेचर का है। फिर term and duration of partnership यानी कि अगर वो लिमिटेड पार्टनरशिप है तो वो कितने टाइम के लिए है, यहाँ भी मेंशन किया जाना चाहिए। फिर है अमाउंट ऑफ कैपिटल यानी कि कौन सा पार्टनर कितने कितना कंट्रीब्यूशन कर रहा है कैपिटल में, ये यहाँ पे मेंशन होगा डीड के अंदर। फिर है the drawings that can be made by each partner यानी कि कोई भी पार्टनर अगर ड्राइंग करता है तो वो कितने अमाउंट तक ड्राइंग कर सकता है। अगर आप यहाँ पर लिमिटेड लिमिट नहीं फिक्स करेंगे तो वो कब कितनी भी ड्राइंग ले सकते हैं, जिससे बिजनेस पे क्या होगा, नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर मेंशन होगी कि कोई भी पार्टनर जो है वो दो लाख या तीन लाख से ज़्यादा की ड्राइंग नहीं कर सकता, तो यहाँ पर ये चीज़ें भी पार्टनरशिप डीड में मेंशन होगी। उसके बाद आता है इंटरेस्ट यानी कि अगर कोई भी कैपिटल लाता है या फिर ड्राइंग करता है तो उस पर कितनी इंटरेस्ट कितने परसेंट से चार्ज चार्ज की जाएगी, ठीक है, ये भी इसमें मेंशन किया जाएगा। पार्टनर के राइट्स क्या-क्या होंगे, उनकी ड्यूटीज़ क्या होंगी, रेमुनरेशन किसी भी पार्टनर को कितना दिया जाएगा, अगर दिया जाएगा तो कितना होगा और नहीं दिया जाएगा तो ये भी मेंशन साफ होना चाहिए कि कोई भी पार्टनर को किसी भी तरह का रेमुनरेशन नहीं दिया जाएगा। फिर है the method used for calculating goodwill यानी कि जो पार्टनरशिप फर्म के अंदर जब गुडविल कैलकुलेट होगी तो उसका कौन सा मेथड यूज किया जाएगा, ये भी पार्टनरशिप डीड में पहले से मेंशन होना चाहिए। फिर है profit and loss sharing ratio. आप सबको ये पता होगा कि अगर पार्टनरशिप डीड एब्सेंस होती है या फिर पार्टनरशिप डीड में ये सब चीज़ें डिफाइन नहीं होती हैं तो वहाँ पे प्रॉफिट शेयरिंग रेशो किस, किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, इक्वल के बेसिस पर। लेकिन अगर आप इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो यहाँ पे मेंशन करना होगा आपको कि आपको टू इस टू थ्री करना है, वन इस टू फोर करना है या फिर टू इस टू वन करना है, कितने परसेंट रेशो आपको रखना है प्रॉफिट शेयर जो लॉस है हमारा उसको शेयर करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की जाएँगी। और अगर एब्सेंस होगी पार्टनरशिप डीड में इन सब चीज़ों की तो वहाँ पे इक्वल होगा। इससे बहुत सारे क्वेश्चंस बने थे, मैं सारे क्वेश्चंस आपको नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूँगी कि पार्टनरशिप से आपके एग्जाम में जो 2020 का एग्जाम था उसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे और 2019 में कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे, क्योंकि आप जैसे ही बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आकर एग्जाम से आकर हमें वो सारे क्वेश्चंस बताए थे, ठीक है। तो आप बस हमारे साथ बने रहिए, आपको वो सारे क्वेश्चंस भी हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए the main rules of accounting, three main rules होते हैं अकाउंटिंग के, ये आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है। जैसे कि debit the receiver, credit the giver, फिर है debit what comes in and credit what goes out, third है हमारा debit expenses and losses, credit incomes and gains. अब ये रूल्स किस किस के हैं, इनको किस तरह से याद किया जाता है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको एक ट्रिक की वीडियो है उसमें मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई हुई हैं, तो मैं आपको उसका लिंक दे दूँगी या फिर आई बटन पर वहाँ पर भी आपको लिंक प्रोवाइड कर दूँगी, तो आप इजीली वहाँ जाके उनको याद कर सकते हैं। क्योंकि कई स्टूडेंट का ये भी कहना था कि उनको ये सब याद करने में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो आप अगर वो वीडियो देख लेंगे तो आपको याद करने में आसानी होगी, ठीक है। तो आप वहाँ जाकर ये देख सकते हैं। तो ये तीन रूल होते हैं जिसके बेसिस पर आप इजीली इन सब चीज़ों को याद कर सकते हैं, ठीक है। अब ये वाला जो है, अगर हम बात करें किस किस अकाउंट से रिलेटेड है, टोटल हमारे कितने अकाउंट होते हैं, तीन अकाउंट होते हैं, जो कि अभी हम फर्दर उसको पढ़ेंगे। Debit the receiver, credit the giver, ये किसका है, ये पर्सनल अकाउंट का है, पर्सनल अकाउंट का रूल है। Debit what comes in, credit what goes out, ये किसका है हमारा, ये हमारा किसका है, ये है हमारा, बताइए जल्दी कमेंट सेक्शन में जल्दी जल्दी बताइए, आपने तो पढ़ा होगा, बताइए। ये हमारा रियल का है एंड ये हमारा नॉमिनल का है। नॉमिनल के अंदर सारे एक्सपेंसेस और लॉसेस आते हैं, रियल के अंदर हमारे असेट्स के बारे में बताया जाता है, जबकि पर्सनल में हमारा बताया जाता है पर्सन के नाम या फिर जो पर्सन रिप्रेजेंट्स कर रहे हैं डायरेक्ट किसी इन सब चीज़ों को, उनको लेकर, या किसी ऐसे इंस्टीट्यूशंस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें हमारे पर्सनल अकाउंट के अंदर डिफाइन की जाती हैं, ठीक है। देखिए ये रूल्स हैं, अभी मैंने आपको बताया था, तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। पर्सनल अकाउंट में आता है debit the receiver, credit the giver. Real account में आता है debit what comes in, credit what goes out, and nominal account में आते हैं debit all expenses and losses and credit all incomes and gains. तो आप इन अकाउंट के अकॉर्डिंग इनको याद कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है कि debit the receiver, credit the giver किसका रूल है, पर्सनल का है, रियल का है, नॉमिनल का है। थर्ड ऑप्शन वो आपको ऐसे ही उठा के दे देंगे कि कैश का है, तो कैश का तो रूल हो ही नहीं सकता, वो कट गया, आपको तीन में से पहचानना होगा, तो ये हमारा पर्सनल का है, ठीक है।
तो इन रूल्स को याद कर लीजिए, डबल एंट्री सिस्टम के ये रूल्स हैं जिनको गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग भी कहा जाता है। अब देखिए, अभी हमने बात की थी तो इसको एक तरह से ये देख लेते हैं कि हमारे कितने तरह के अकाउंट होते हैं। देखिए, बेसिकली तीन तरह के अकाउंट होते हैं, लेकिन इसको डिफाइन आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पर दो तरीके से डिफाइन किया गया है, जैसे कि ये है टाइप्स ऑफ अकाउंट, ये हमारे दो होते हैं, पर्सनल अकाउंट और इम्पर्सनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट में आते हैं तीन तरह के लोग, जैसे कि नेचुरल पर्सनल अकाउंट, यानी कि नेचुरल पर्सन अकाउंट का मतलब यानी कि खुद का खाता जिनका होता है, ठीक है। और एक होता है आर्टिफिशियल पर्सन और एक होते हैं रिप्रेजेंटेटिव पर्सन। देखिए, नेचुरल पर्सन की हम बात करें तो इसका एग्जाम्पल हो गया जैसे सुधीर का खाता, सुशील का खाता, शरद का खाता, राम का खाता, ठीक है, यानी कि अकाउंट। और आर्टिफिशियल में होते हैं जो जैसे कि आपने क्रिएट कर दिए हैं लेकिन वो रियल में कोई पर्सन है नहीं, वो एक पर्सन के ग्रुप होते हैं। जैसे कि इसमें आ जाता है हमारा इंश्योरेंस कंपनी आ गई, बैंक आ गई, कंपनी आ गई, कॉलेज आ गया, क्लब आ गया, गवर्नमेंट आ गई, इनके अकाउंट को हम आर्टिफिशियल पर्सन कहते हैं क्योंकि ये हमने क्रिएट किए हैं, ये है नहीं, ठीक है। ये पर्सन के जो ग्रुप हैं उनके द्वारा रिप्रेजेंट किए गए हैं, क्रिएट किए गए हैं, तो ये आर्टिफिशियल पर्सन कहलाते हैं। अब आता है हमारा third, representative personal account. Representative personal account की यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर कुछ ऐसे अकाउंट्स होते हैं या फिर जो पर्सनल अकाउंट को रिप्रेजेंट करते हैं तो वो यहाँ इसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं। जैसे कि आउटस्टैंडिंग वेजेस। आउटस्टैंडिंग वेजेस जो है वो हमारा इसके अंदर पार्ट होता है क्योंकि ये एक तरह से जो पर्सन अकाउंट है, जो पर्सन से रिलेटेड चीज़ें हैं उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसलिए इनको इसके अंदर इंक्लूड किया जाता है। जैसे कि हो गया हमारा प्रीपेड इंश्योरेंस हो गया, प्रीपेड रेंट हो गया, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट हो गया, आउटस्टैंडिंग वेजेस, आउटस्टैंडिंग रेंट, ये हमारे रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट का पार्ट होते हैं। वहीं अगर हम आते हैं सेकंड पार्ट पे जो कि हमारा इम्पर्सनल अकाउंट। इम्पर्सनल अकाउंट हमारे दो तरह के होते हैं, जैसे कि एक है हमारा रियल अकाउंट, एक है हमारा नॉमिनल अकाउंट, जो भी मैंने आपको ऊपर भी बताया था। देखिए, रियल अकाउंट जो होते हैं अगर हम बात करें तो इसको भी हम फर्दर दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक हो जाएगा हमारा टेंजिबल, एक हो जाएगा हमारा इंटेंजिबल। टेंजिबल अकाउंट वो होते हैं जिनको हम टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, जैसे कि बिल्डिंग हो गई, मशीनरी हो गई, फर्नीचर हो गया, मोटर साइकिल हो गई और हमारी लैंड हो गई, ये हमारे क्या है, टेंजिबल है जिनको हम टच कर सकते हैं। स्टॉक हो गया, स्टॉक को भी हम टच कर सकते हैं, कैश हो गया उसको हम भी टच कर सकते हैं। लेकिन अगर हम इसी में दूसरी बात करें इंटेंजिबल की, तो देखिए इंटेंजिबल में आती हैं ऐसी चीज़ें जिनको हम टच नहीं कर सकते लेकिन हमारे असेट्स होती हैं, जैसे कि ट्रेडमार्क, ट्रेडमार्क को हम टच नहीं कर सकते, पेटेंट उसको हम टच नहीं कर सकते, गुडविल टच नहीं कर सकते, लेकिन इनकी अपनी वैल्यू है, ये हमारे लिए एज अ असेट काम करती हैं, ठीक है। तो रियल अकाउंट क्या हो गई, दो टाइप की, टेंजिबल, इंटेंजिबल।
एज अ असेट ये ट्रीट की जाती हैं। टेंजिबल में वो जिनको हम टच कर सकते हैं, इंटेंजिबल वो जो असेट्स होती हैं लेकिन टच नहीं कर सकते, जैसे गुडविल, ठीक है। आई होप रियल अकाउंट तक क्लियर है, ठीक है। और फिर आगे हमारा नॉमिनल अकाउंट। नॉमिनल अकाउंट की यहाँ पर बात करें तो नॉमिनल अकाउंट सिर्फ एक तरह से फिक्टिशियस असेट्स होती हैं, ये रियल में होती नहीं है, बट ये जो हमारा अगर किसी भी तरह का कोई भी ट्रांजेक्शन हुआ है तो उसके नेचर को ये रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कि नॉमिनल अकाउंट में मैंने अभी आपको बताया था सारे लॉसेज आते हैं, सारे एक्सपेंसेस आते हैं, ठीक है। और प्रॉफिट एंड गेन्स भी हो सकते हैं इसके अंदर, जैसे कि इंटरेस्ट। अब इंटरेस्ट हमारा प्रॉफिट भी हो सकता है यानी कि इनकम, और इंटरेस्ट अगर हमने एज ए एक्सपेंस किया है तो वो हमारा क्या हो गया, एक्सपेंसेस हो गया। और डिस्काउंट रिसीव भी कर सकते हैं, पे भी कर सकते हैं। इंश्योरेंस प्रीमियम वो हम रिसीव भी कर सकते हैं, पेमेंट भी कर सकते हैं। फिर सैलरी रिसीव भी कर सकते हैं, पेमेंट भी कर सकते हैं। तो नॉमिनल अकाउंट में ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे जो भी ट्रांजेक्शन्स हुए हैं उसके थ्रू वो होती हैं। ये सारी चीज़ें क्या हुई, अगर हमने ट्रांजेक्शन किया है, किसी से सर्विस ली है तो हमें सैलरी देनी होगी, हमने कोई सामान परचेस किया है तो और वो बाहर बाहर से हम अपने कंपनी के अंदर लेकर आए हैं तो रेंट देना होगा। तो ये सारे हमारे नॉमिनल अकाउंट के अंदर ट्रीट किए जाते हैं। होप यहाँ तक आपको अकाउंट्स, उनके रूल्स, ये सारी चीज़ें क्लियर हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं। अब देखिए ये भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, हम बहुत शॉर्ट शॉर्ट चीज़ें देखेंगे और अगर आपको ये चीज़ें पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है। हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो चार्ट फॉर्म में आपके साथ एक्सप्लेन करेंगे और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम अगर थ्योरी एक दो लाइन की थ्योरी में ही हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे। बस मेन चीज़ है आपको समझ में आना चाहिए। ऐसे में आपको नहीं समझ में आ रहा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए, हम दूसरी तरह से बताने की कोशिश करेंगे। बस आपको समझ में आना चाहिए, आपका पेपर ख़राब नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि जो हमारी इन्फॉर्मेशन होती हैं वो किस तरह के नेचर की होती हैं, तो आपको पता होना चाहिए इन्फॉर्मेशन जो होती हैं वो हमारी दोनों तरह के नेचर की होती हैं, क्वालिटेटिव भी होती हैं और क्वांटिटेटिव भी होती हैं। जैसे कि नॉन क्वांटिटेटिव को हम दूसरे नाम से क्या बोलेंगे, क्वालिटेटिव, ठीक है। क्वांटिटेटिव जिनको हम नंबर्स में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्वालिटेटिव का मतलब फॉर एग्जांपल मैंने कहा ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, अब बहुत अच्छा है को आप इसको रिप्रेजेंट कैसे करोगे, ठीक है, नंबर्स में कि ये फाइव अच्छा है, सिक्स अच्छा है, ऐसे तो मैं नहीं कह रही, मैं कह रही हूँ बहुत अच्छा है। तो आप बहुत अच्छा है को आप जो क्वालिटेटिव नेचर के जो प्रोडक्ट होते हैं या फिर कोई भी चीज़ें होती हैं उसको हम स्केल में डिफाइन करते हैं। आपने देखा होगा five scale, seven rated scale, उसके अंदर क्या करते हैं हम, एवरेज, अच्छा, बहुत अच्छा, फिर आता है एवरेज, कम अच्छा, बहुत बेकार, इस तरह से आप उसको स्केल करते हैं।
तो इसमें इंफॉर्मेशन हमारी क्वालिटेटिव भी हो सकती है। क्वांटिटेटिव में मैंने ये कह दिया कि ये आ, आ, इस प्रोडक्ट से मुझे सेटिस्फेक्शन मिला टेन परसेंट का, या फिर मैंने बोल दिया आपको किसी प्रोडक्ट को लेके कि इसका प्राइस दस रुपये है और इसका प्राइस पंद्रह रुपये है, तो आपने इजीली नंबर से पता कर लिया कि ये सस्ता है दस रुपये का, ये पंद्रह का, ये महँगा है। ठीक है, तो क्वालिटेटिव नंबर्स में डिफाइन होंगे, क्वांटिटेटिव हमारे जो होते हैं वो हमारे क्वालिटेटिव नेचर के होते हैं, यानी कि उनको हम नंबर में डिफाइन नहीं कर सकते। अब देखिए, आप सबको ये पता होगा अकाउंटिंग के अंदर सिर्फ उन्हीं ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड होता है जो कि नंबर्स में ट्रीट किए जाते हैं, इसलिए नॉन क्वांटिटेटिव को हम यहाँ पर ट्रीट नहीं करते, इनको हम फर्दर क्या करेंगे, डिफाइन करेंगे दूसरे सब नंबर्स में हम इसको कन्वर्ट करके। अब क्वालिटेटिव में भी दो चीज़ें आती हैं। क्वांटिटेटिव में देखो, एक होता है हमारा अकाउंटिंग, एक होता है नॉन अकाउंटिंग। देखिए, ज़रूरी नहीं है कि जो इन्फॉर्मेशन हमने ली है वो सभी हमारे लिए हेल्पफुल हों, वो सभी हमारे अकाउंटिंग में हेल्प करें। तो उसमें कुछ होती हैं हमारी नॉन अकाउंटिंग, कुछ होती हैं अकाउंटिंग। अब देख लेते हैं अकाउंटिंग में भी क्या-क्या होती हैं। देखिए, इस चार्ट को बहुत ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि इसमें अब मैं आपको एक तरह से वो सारी चीज़ें यहाँ पर बता रही हूँ जो कि आपके क्वेश्चन में बहुत घुमा घुमा के पूछी जाएँगे, तो वहाँ पर आपको पता होना चाहिए। देखिए, इसी से ही एक क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा कि अकाउंटिंग की कितनी ब्रांचेस होती हैं। तो देखिए, ये सारी अकाउंटिंग की एक तरह से ब्रांचेस हैं, जैसे कि financial accounting, cost accounting, management accounting, operational info, operating information, ये इसकी ब्रांच है। ठीक है, तो इस तरह से भी पूछ लिया जाता है। इनके मीनिंग भी आपको पता होने चाहिए। जैसे कि अकाउंटिंग है, अकाउंटिंग की फर्स्ट ब्रांच आती है हमारी फाइनेंशियल अकाउंटिंग। अब फाइनेंशियल अकाउंटिंग क्या होती है, जो भी हमारे फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स होते हैं उनको रिकॉर्ड करना, उनको क्लासीफाई करना, समराइज करना, इंटरप्रेट करना और फिर उसका रिजल्ट निकालना, ये हमारा अकाउंटिंग, वो फाइनेंशियल अकाउंटिंग कहलाता है। इससे हमारी फाइनेंशियल पोजीशन पता चलती है। वहीं अगर हम सेकंड पे बात करें तो सेकंड होता है हमारा कॉस्ट अकाउंटिंग। अब देखिए, कॉस्ट अकाउंटिंग वो अकाउंटिंग है जो कि हमारी हेल्प करती है किसी प्रोडक्ट की कॉस्ट को फाइंड आउट करने में, उसकी कॉस्ट को कंट्रोल करने में, उसकी कॉस्ट को फाइंड करने में कि इस प्रोडक्ट में कितनी कॉस्ट लगी, कितनी लगनी चाहिए, या फिर जो हमने सेट डिसाइड किए हैं, जो स्टैंडर्ड कॉस्टिंग बनाई है उसके अकॉर्डिंग कंट्रोल करना, तो ये कॉस्ट अकाउंटिंग का पार्ट होता है। फिर आता है मैनेजमेंट अकाउंटिंग। मैनेजमेंट अकाउंटिंग के अंदर हमारी कंपनी में जो भी काम हो रहा है वो किस तरह से मैनेज किया जा रहा है, किस तरह से मैनेज करना है, किस तरह से हमें अपने मैनेजमेंट से वो काम करवाना है, ये सारी चीज़ों का रिकॉर्ड रखना मैनेजमेंट अकाउंटिंग कहलाता है। फिर आता है हमारा ऑपरेटिंग इंफॉर्मेशन। ऑपरेटिंग इंफॉर्मेशन का मतलब यहाँ पर यह है कि जो भी हम ऑपरेशन करवा रहे हैं वो कंपनी में किस किस टाइम पर हो रहा है, किस तरह से हो रहा है, कितने लेवल पर हो रहा है, क्या उसका आउटपुट निकल कर आ रहा है, इन सब की इंफॉर्मेशन रखना, रिकॉर्डिंग करना, वो हमारा ऑपरेटिंग इंफॉर्मेशन का पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर आई, आपको इनका मीनिंग क्लियर है, आपको पता पड़ गया कि आपके कंपनी के अंदर या फिर आपकी पूरी अकाउंटिंग प्रोसेस में कितनी तरह की अदर अकाउंटिंग होती हैं जो कि आपको पूरी हेल्प करती हैं कंपनी को रन करने में, ठीक है। अब देखिए एक और चीज़ है यहाँ पर मैं आपको बहुत शॉर्ट में बता दूँगी। वैसे ये मैं आपको अगर आप थ्योरी भी पढ़ना चाहेंगे तो हम इस पे थ्योरी भी कर चुके हैं। अ, आपको एक और चीज़ बता दूँ, यहाँ पे स्टूडेंट कई बार ऐसे बोलते हैं कि ये टॉपिक कराइए, ये टॉपिक कराइए। तो देखिए आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, Commerce से रिलेटेड, जैसे कि यूपी पीजीटी, टीजीटी, Commerce से रिलेटेड नेट की एग्ज़ाम, नेट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, एम कॉम की तैयारी कर रहे हैं, बी कॉम की तैयारी कर रहे हैं, बीएड की तैयारी कर रहे हैं, देखिए सबके लिए ये इंपॉर्टेंट है। ये कंटेंट आपके हर एग्जाम में पूछा जाता है। आप यूपी पीजीटी, टीजीटी का सिलेबस उठा के देख लीजिए, बीएड का सिलेबस देख लीजिए, नेट का देख लीजिए, सब में यही चीज़ पूछी जाती है। बट नेट में थोड़ा डिफरेंस ये होता है कि यहाँ पर थोड़ा लेवल कम होता है नेट में और हाई लेवल पूछा जाता है, लेकिन चलती सारी प्रोसेसिंग यहीं से है। आपको ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी तो आप हाई वर्जन भी ईजिली सीख लोगे। तो आप कोई भी वीडियो Commerce से रिलेटेड आप कुछ भी मिले आप सब देखा करिए, सारे प्रैक्टिस करा करिए, क्योंकि अकाउंटिंग ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ यहाँ आपका सिलेबस इतना था, आपने सिर्फ पर्टिकुलर उसकी वीडियो देखी हो गया काम, नहीं, सारी अकाउंटिंग सारी Commerce एक दूसरे से लिंक है। कहीं से भी आप कुछ भी पढ़ेंगे आपको वहाँ पे बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो कुछ भी पढ़िए, कहीं से भी कोई भी वीडियो देखिए, बस आपके Commerce से रिलेटेड होनी चाहिए, आपको हेल्प जरूर मिलेगी, ठीक है। अब बात करते हैं फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग की। तो देखिए फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और अदर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जब तक आपका बेसिक क्लियर नहीं होगा आप आगे कुछ भी अच्छे से लर्न नहीं कर सकते हैं। तो अकाउंटिंग के फंक्शन की बात करें तो सबसे पहला फंक्शन होता है आइडेंटिफाई। आइडेंटिफाई करना कि कौन-कौन से ट्रांजेक्शन्स हैं। अभी मैंने आपको ऊपर बताया, आइडेंटिफाई करोगे आप कि कौन सा ट्रांजेक्शन हमारा क्वालिटेटिव नेचर का है और कौन सा हमारा क्वांटिटेटिव नेचर का है, ठीक है। जो आपके रिसर्च, आपके बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, आप सिर्फ उस डेटा को लोगे, बाकी डेटा को आप छोड़ दोगे, क्योंकि ज़रूरी नहीं है आपके काम के लिए या आपकी रिसर्च के लिए सारा डेटा हेल्पफुल हो, ठीक है। सिर्फ आपको कौन सा डेटा लेना है, मॉनेटरी एस्पेक्ट का डेटा। फिर आते हैं सेकंड स्टेज जो कि हमारी रिकॉर्डिंग। अब आपने सारे मॉनेटरी एस्पेक्ट के डेटा ले लिए, अब उसको रिकॉर्ड करना सीरियल वाइज। रिकॉर्डिंग आप कैसे करोगे, जर्नल में रिकॉर्ड करोगे, बुक कीपिंग में रिकॉर्ड करोगे, ठीक है। रिकॉर्डिंग के बाद अगर हम थर्ड स्टेज पे जाएँ तो फिर आता है क्लासीफाइंग। आप सबको पता होगा क्लासीफाइंग के थ्रू हम क्या करते हैं, क्लासीफाई में जो भी हमारी रिलेटेड बुक्स होती हैं उनमें हम उसको पोस्ट करते हैं, जैसे कि cash book, sales book, purchase book, जिसको हम लेजर भी बोलते हैं, ठीक है। डिफरेंट बुक्स में हमने उसको फर्दर क्लासीफाई कर दिया। फिर आता है समराइजिंग। अब इसको करने के बाद हमने क्या किया, समराइज की, यानी कि सारी इंफॉर्मेशंस को हमने समराइज करके एक तरफ इकट्ठा कर लिया। अब इकट्ठा कर लिया तो काफ़ी सारी चीज़ें, जब भी आप कोई भी काम करते हो, जब सारी चीज़ें आप फैला देते हो, सेट करके रख देते हो, फिर सब एक साथ आप उन सबको इकट्ठा करते हो तो आपको उस चीज़ को समझने में आसानी होती है, ठीक है। उसी तरह से सेम ही अकाउंटिंग है, बहुत सिंपल है अकाउंटिंग, बहुत सिंपल है। आप हर चीज़ को ना अपने माइंड में एक मैप बना के याद करा करो, बहुत आसान होगा करना। फिर है एनालाइजिंग। एनालाइजिंग में क्या होता है, आप चीज़ों को यहाँ पे एनालाइज करोगे कि अच्छा ये ट्रांजैक्शन जो है ये यहाँ पर कैश में आया और ये ट्रांजैक्शन वहाँ सेम यही वहाँ पर मशीन में है, यानी कि इसका उससे लिंक है, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा, आप यहाँ पर एनालाइज करोगे सारी चीज़ों को, कहाँ कितना एक्सपेंडिचर हुआ, कौन सी ट्रिक लगानी है, क्या करना है, कैसा करना है, सारी चीज़ों को आपने एनालाइज कर लिया। उसके बाद आप इंटरप्रेट करोगे। इंटरप्रेट का मतलब यहाँ पर यह है, आपने जितने भी रूल्स लगाए यहाँ पर, मेथड्स यूज़ किए यहाँ पर आपने, उसके थ्रू आप इंटरप्रेट करोगे चीज़ों को कि अच्छा इतने परसेंट एक्सपेंडिचर हुआ, इतना इन्वेस्ट हुआ, इतना यहाँ पर हमने, हमारे पास इनकम आई, इतना हमने खर्चा किया, तो यानी हमारा खर्चा क्या हो गया, कम हो गया या फिर ज़्यादा हो गया। तो आपने इंटरप्रेट किसके थ्रू किया, रेशियोज के थ्रू किया। आपने और भी बहुत सारे टूल यूज़ किए, कैश फ्लो स्टेटमेंट है, फंड फ्लो स्टेटमेंट है, फाइनल अकाउंट है, इसके थ्रू आपने क्या किया, इंटरप्रेट किया। अब यहाँ पे कम्युनिकेटिंग, कम्युनिकेटिंग का मतलब है अब आपने ये सारी चीज़ों के थ्रू इंटरप्रेट करके अब आप कम्युनिकेट करोगे अपनी हायर पार्टी को, जो भी जिससे भी कंसर्न है आप, उस पार्टी को ये सारी इन्फॉर्मेशन दोगे कि देखिए ये है इसकी फाइनल अकाउंट, इतना इसकी फाइनेंशियल पोजीशन है, इतना इसका लॉस निकल कर आया है, इसके रेशियोज इतने हैं, प्रॉफिट रेशियो इसका इतना है, लिक्विडिटी रेशियो इसकी इतनी है, आप देखिए इसके मतलब सारी चीज़ों को कम्युनिकेट करना हायर अथॉरिटी को, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को, या फिर जो भी आपका हेड है उसको देना, वो कम्युनिकेशन का पार्ट होता है। तो अकाउंटिंग ये सारी प्रोसेसिंग को लेके चलती है। तो ये फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग है। I hope यहाँ पर आपको फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग पूरे लर्न हुए होंगे। फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग आपके एग्जाम में बहुत घुमा फिरा के पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, अब देखिए थोड़ा सा ओवरव्यू हम यहाँ पे रेशियो का ले लेते हैं। रेशियोज भी आपके एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट रेशियोज हैं वो भी मैं आपको बता दूंगी, उनके फॉर्मूले वो आप as it is learn कर लीजिए। न्यूमेरिकल आपके एग्जाम में नहीं आते हैं तो ज़्यादा फोकस मत करिएगा। मुश्किल से मुश्किल अगर बाई चांस एक या दो क्वेश्चन भी आए तो आप उसमें अगर आप बहुत ही एक्सपर्ट हैं तभी उनको करिएगा, नहीं तो मत करिएगा। और वो भी ऐसे आते हैं कि आपको आ, कोई ट्रेडिंग अकाउंट दे दिया, ये दे दिया, वो दे दिया, उसमें से आपको प्रॉफिट रेशो निकालो, ये निकालो, वो निकालो, तो इस तरह से आएँगे तो आप बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। तो सबसे ज़्यादा फोकस करिए थ्योरी पर, थ्योरी आपकी अच्छी होगी तो आप न्यूमेरिकल भी कर लेंगे। हम एक वीडियो न्यूमेरिकल पर भी कर लेंगे, ठीक है। रेशो एनालिसिस की बात करें तो देखिए रेशो के अंदर टोटल चार होते हैं रेशोज हमारे, liquidity ratio, solvency ratio, activity ratio और प्रॉफिटेबिलिटी रेशो। इनको लर्न कर लीजिए, मीनिंग भी इनका पूछा जा सकता है। देखिए लिक्विडिटी रेशो की बात करें तो ये हमारे फर्म की जो भी करंट ऑब्लिगेशंस होती हैं उनको मेजर करने में हेल्प करता है कि हमारी कंपनी में कितनी लिक्विडिटी है। अगर किसी भी तरह का कोई भी हमारे करंट कोई भी ऐसी लाइबिलिटी आती है तो हम उसको पे ऑफ कर पाएँगे या नहीं। और किसी भी कंपनी के लिए उसकी लिक्विडिटी रेशियो स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। तभी तो आ, मैंने आपने कल की वीडियो देखी होगी, वहाँ पर मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया था कि जो हमारे इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं उनको हम बोनस शेयर देते हैं। तो बोनस शेयर्स उनको इसलिए दिए जाते हैं जिससे कि लिक्विडिटी रेशियो उनका स्ट्रांग रहे। अगर वो उनको पेमेंट कर देंगे तो वहाँ पे लिक्विडिटी उनकी कम हो जाएगी, ठीक है। तो कोई भी कंपनी अपनी लिक्विडिटी कम नहीं करना चाहती, इसलिए वो बोनस शेयर्स और भी बहुत सारे मेथड्स हैं उनको फॉलो करती है जिससे उनकी लिक्विडिटी पे कोई भी असर ना पड़े, ठीक है। फिर आता है हमारा सेकंड सॉल्वेंसी रेशो। ये रेशो हमारा शो करता है डेप्ट और इक्विटी की पोजीशन को in financing the firm assets, यानी कि सॉल्वेंसी के अंदर हम ये देखते हैं कि हमारी कंपनी के अंदर डेट और इक्विटी की जो रेशियो है वो कितनी है और किस तरह की है। देखिए ये डेट और इक्विटी की जो पोजीशन है वो फर्म में चेंज होती रहती है, और लेकिन ये चीज़ें इनको अपनी जो प्रोस्पेक्टस होता है उसके अंदर डिफाइन करना होता है किसी भी कंपनी को कि उसकी फर्म की डेट पोर्शन ज़्यादा है या इक्विटी पोर्शन ज़्यादा है, और चेंज भी करते हैं तो ये भी उनको पब्लिकली बताना होता है, क्योंकि आपको पता है इक्विटी और डेट ये सब पोर्शन अगर चेंज होंगे तो वहाँ पे किसको फ़र्क पड़ेगा, शेयर होल्डर्स को फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें उनको एक्सप्लेन की जाती हैं। फिर आता है हमारा एक्टिविटी रेशो। एक्टिविटी रेशो की बात करें तो ये यहाँ पर कंपनी की जो भी एसेट्स होती हैं उनके यूटिलाइजेशन के बारे में बताता है। देखिए किसी भी कंपनी में ज़्यादा एक्टिविटी होगी यानी कि उस कंपनी के एसेट्स ज़्यादा यूज़ हो रही हैं, उनकी एफिशिएंसी ज़्यादा है। लेकिन अगर किसी कंपनी में एक्टिविटी ही नहीं है, प्रोडक्शन बहुत कम होता है या फिर कभी-कभी होता है, तो वहाँ पे यानी कि कंपनी की एफिशिएंसी नहीं है, उनके एसेट्स यूज़ ही नहीं होते।
तो ये सारी चीज़ें भी बहुत मैटर करती हैं, ठीक है। फिर आता है लास्ट हमारा प्रॉफिटेबिलिटी रेशो। प्रॉफिटेबिलिटी रेशो की यहाँ पे बात करें तो ये रेशो हमारे मेजर करते हैं ओवरऑल परफॉर्मेंस को और इफेक्टिवनेस ऑफ द फर्म को। देखिए प्रॉफिटेबिलिटी का मतलब यहाँ पर ये है, किसी भी फर्म की का प्रॉफिटेबिलिटी रेशो अगर इंक्रीज हो रहा है यानी कि प्रॉफिट बढ़ रहा है, प्रॉफिट बढ़ रहा है यानी कि सारी चीज़ें उसकी अच्छी चल रही हैं, वर्कर्स अच्छे से काम कर रहे हैं, कंट्रोलिंग पावर अच्छी है, सारी चीज़ें स्मूथ वे में चल रही हैं, ठीक है। तो होप यहाँ पर आपको ये सारे रेशोज भी क्लियर हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही। आई होप यहाँ पर आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी, ठीक है। और आ, हो, आ, कोई भी आपको क्वेरी लगती है कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। ये पीडीएफ अब पूरी कंप्लीट हो चुकी है, हमने डिस्कस कर लिया है, तो इसका पीडीएफ मैं आज ये आपको टेलीग्राम ग्रुप पे दे दूंगी। दो टेलीग्राम ग्रुप है हमारे, my commerce info के नाम से और my commerce info discussion के नाम से, दोनों ज्वाइन कर लीजिए। कोई भी क्वेरी हो वहाँ भी पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में यहाँ भी लिख सकते हैं। तो वीडियो कैसी लग रही है ज़रूर बताइए, समझ में कोई पॉइंट नहीं आ रहा वो भी आप बता सकते हैं, लेकिन उस चीज़ को हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, क्योंकि बीच में क्या होता है अगर मैं आपको डिस्कस करूँगी वो सारी चीज़ें तो जो मेरे माइंड में एक्स्ट्रा पॉइंट होंगे आपको लेकर, आ, किसी पॉइंट को लेकर, वो वहाँ पे मैं भूल जाऊँगी और एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी। You know मैं बहुत जल्दी भूल जाती हूँ। तो ये सारी चीज़ें आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में, कोई पर्टिकुलर टॉपिक बता सकते हैं कि हमें उस पर डीप डिस्कशन चाहिए तो हम वो भी करने को तैयार हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।